मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. Bhiwandi में ATM मशीन तोड़कर 26,04,500 रुपये चोरी करने वाले 5 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है, जिसमें से 4 आरोपी मुम्ब्रा के रहने वाले हैं, जबकि एक आरोपी राजस्थान का रहने वाला बताया जा रहा है। आरोपियों के नाम हम आपको पहले बता देते हैं। इन आरोपियों के नाम है तौफीक रफ़ीक अंसारी 26 साल, इलियास यूनुस खान 60 साल, गुलाब इलियास खान 27 साल, शोएब इलियास खान 20 साल। ये सभी 4 आरोपी मुम्ब्रा के रहने वाले हैं, जबकि शराफत अजमल खान 26 साल, ये राजस्थान का रहने वाला है। इन लोगों ने Bhiwandi तालुका के पूर्णा स्थित एक HDFC bank के ATM को गैस कटर की मदद से काट कर यहाँ से 26,04,500 रुपये चोरी कर राजस्थान फरार हो गए थे। इस पूरे मामले में नारपोली पुलिस ने शिकायत दर्ज की थी। साथ ही Bhiwandi क्राइम ब्रांच यूनिट 2 भी इस मामले की जांच में जुटी हुई थी। जिस गैस सिलेंडर से इन लोगों ने ATM machine काटी थी, दरअसल वो ऑक्सीजन सिलेंडर था और जो आमतौर पर मरीजों को ऑक्सीजन देने में उपयोग किया जाता है। इस सिलेंडर की जब पुलिस ने जांच पड़ताल शुरू की तो पुलिस को पता चला कि ये ऑक्सीजन सिलेंडर मुम्ब्रा के एक गैर सरकारी संगठन से लिया गया था। ये संगठन ज़रूरतमंद बीमार लोगों को ऑक्सीजन देने के लिए सिलेंडर मुहैया कराती है। संगठन से जब पुलिस ने पूछताछ की कि आखिर ये ऑक्सीजन सिलेंडर किसने लिया था, जिसके बाद संगठन के तरफ से इसकी जानकारी पुलिस को दी गई और यहाँ से जानकारी मिलने के बाद पुलिस आखिरकार इन आरोपियों तक पहुंच गई और इन आरोपियों को राजस्थान के भरतपुर से गिरफ्तार कर लिया गया है।